नमस्ते भाइयों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में एक बिल्कुल नया प्रोडक्ट लेके हाजिर हूँ आप सभी के लिए, और ये थोड़ा सा डिफरेंट प्रोडक्ट है। जनरली जैसे मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ जिस प्रोडक्ट्स का, जैसे स्मार्टफोन्स और गैजेट्स हो गया, ये भी एक तरह का गैजेट है, लेकिन ये दूसरे तरह का गैजेट है। जब अनबॉक्सिंग करूँगा आप लोग देख पाएंगे इसको। एक क्रिएटर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट गैजेट है, और थंबनेल और टाइटल देख के आप लोगों को पता हो गया होगा कि एक्चुअल में प्रोडक्ट कौन सा है। लेकिन ये जो बॉक्स देख सकते हैं, बॉक्स के अंदर यहाँ पे मिर्ज़ापुर लिखा गया है, जुलाई फाइव न्यू सीजन लिखा गया है। मिर्ज़ापुर का न्यू सीजन आ रहा है, तो अमेज़न का जो बॉक्स है कुछ इस तरह का दिया है। जनरली ऐसा बॉक्स नहीं होता है, जनरली इस टाइप का बॉक्स रहता है, लेकिन यहाँ पे बॉक्स इस बार मिर्ज़ापुर का जो प्रमोशन है उसके लिए कुछ इस तरह का दिया है। खैर देखने में अच्छा लग रहा है, नॉर्मल बॉक्स से थोड़ा डिफरेंट है। चलिए इसको फटाफट से हम लोग अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या कुछ मिलता है। तो बॉक्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ फिलिंग दिया गया है ताकि ये जो ओरिजिनल बॉक्स है वो ज़्यादा मूव ना करे। तो ये रहा एक्चुअल प्रोडक्ट, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। ये है एक वायरलेस माइक्रोफोन जो कि हॉलीलैंड की तरफ से है, और इसका मॉडल नंबर है Hollyland Lark M two. Hollyland Lark का एम वन का एक वर्जन था, उसका ही अपग्रेडेड या नेक्स्ट वर्जन आप लोग बोल सकते हैं। यहाँ पे ये हॉलीलैंड का लार्क एम टू है और ये मेरे पास कॉम्बो वेरिएंट में है। इसका जो प्राइस है अमेज़न के ऊपर जनरली फिफ्टीन टू सिक्सटीन थाउजेंड चलता रहता है जो कॉम्बो है उसका। और जो नॉर्मल कैमरे के लिए माइक या फिर स्मार्टफोन के लिए माइक है जो सेट है वो generally around fourteen to fifteen thousand rupees price रहता है। लेकिन अभी कुछ दिन पहले अमेज़न का सेल चल रहा था, उसके अंदर में इसका प्राइस जो है अराउंड इलेवन थाउजेंड रुपीज़ हो गया था। तो जो ऑफर था मैंने ग्रैब कर लिया है और चलिए अभी इसको फटाफट से अनबॉक्स करते हैं। अभी का जो इसका प्राइसिंग है, इसका प्राइस अभी फिर से इंक्रीज हो गया है, अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ फिर से हो गया है। अगर आप लोग इसको परचेस करना चाहते हो तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग थोड़ा वेट कर जाइए, क्योंकि कुछ ही दिनों में अमेज़न का ग्रेट इंडियन सेल आने वाला है, उसके अंदर इसका प्राइस फिर से डाउन होगा, तब जाके आप लोग परचेस कर लीजिएगा। जो लोग व्लॉगिंग वगैरह करते हैं या फिर जो यूट्यूबर वगैरह है या फिर कोई कंटेंट क्रिएटर है जो कैमरे के अंदर माइक, एक वायरलेस माइक चाहते हैं, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। डीजेआई का जो माइक आता है, डीजेआई का माइक जिसके अंदर में आप लोगों को चार्जिंग केस वगैरह, दो वायरलेस माइक के साथ में सब कुछ मिल जाता है, उसी का काइंड ऑफ एक ऑल्टरनेटिव आप लोग बोल सकते हैं। और प्राइस उससे ऑलमोस्ट वन थर्ड प्राइस में ये आता है। जो डीजेआई का माइक है अराउंड thirty four thirty five thousand rupees का आता है। तो अगर आप लोग वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो आप लोग इसको परचेस कर सकते हैं। इसके जितने भी रिव्यूज़ मैंने देखे हैं, क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। और प्रोडक्ट मुझे इसलिए खास ये लगा कि यहाँ पे दोनों स्मार्टफोन के लिए अलग-अलग अडाप्टर्स दिए गए हैं, जैसे टाइप सी के लिए है और लाइटनिंग के लिए है। तो अगर आप लोग पुराना वाला आईफोन भी यूज़ करते हैं या फिर कोई एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं तो डायरेक्टली उसके साथ में आप लोग ये सब कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं।
अभी जो मैं माइक यूज़ करता हूँ रोड का वायरलेस गो टू माइक, उसके अंदर में ऐसा कोई सेटिंग नहीं था। उसके अंदर में आप लोगों को आइदर एक अलग सा केबल परचेस करना पड़ेगा जिसको आप लोग स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर सकते हो, वो भी आप लोगों को 3.5 जैक अडाप्टर लगा के करना पड़ेगा, या फिर directly type C to type C cable लगा के आप लोगों को करना पड़ेगा। तो उसमें भी कॉम्पेटिबिलिटी का इशू कभी-कभी आता है, जो मैं करंटली फेस कर रहा हूँ। इसमें वो कॉम्पेटिबिलिटी इशू उतना ज़्यादा नहीं आएगा, तो इसीलिए मैंने इसको परचेस किया है। तो चलिए फिलहाल इसको ओपन करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बॉक्स कुछ इस तरह का है, पीछे में कुछ डिटेल्स वगैरह मेंशन्ड है। अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। अगर आप लोग कैमरे के अंदर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ आप लोग स्मार्टफोन के अंदर यूज़ करते हैं, तो फिर भी आप लोग परचेस कर सकते हैं इसका स्मार्टफोन वेरिएंट को, आइदर लाइटनिंग या फिर टाइप सी पोर्ट वाला। लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग कॉम्बो वेरिएंट ले लें अगर आप लोगों को अच्छा प्राइस में मिल जा रहा है, क्योंकि जो भी क्रिएटर होते हैं अभी फ़िलहाल आप लोग हो सकता है कि आप लोग स्मार्टफोन से शूट कर रहे हैं, लेकिन इन फ्यूचर चांसेस है कि आप लोग कैमरे में स्विच करेंगे तो तब आप लोगों को ये चीज़ हेल्प हो जाएगा, तब आप लोगों को अलग से माइक परचेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो कुछ इस तरह से बॉक्स जो है ओपन हो जाता है और उसके अंदर में फर्स्ट में हमें देखने को मिलता है एक एनवेलप है। चलिए देखते हैं इसके अंदर में क्या है। और इसके अंदर में देख सकते हैं यहाँ पे कुछ पेपर वर्क वगैरह, यहाँ पे हॉलीलैंड का एक आफ्टर सेल्स कार्ड है जिसके अंदर में यहाँ पे कैसे आप लोग आफ्टर सेल्स सर्विस को कांटेक्ट कर सकते हैं वो यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद कुछ इमोजी स्टिकर्स है और ये जो इमोजी स्टिकर्स है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, इनको आप लोग अपने जो माइक का जो ट्रांसमीटर है यानी कि जिसको आप लोग कॉलर पे लगाएंगे उसके ऊपर में यहाँ पे स्टिक कर सकते हैं और उसका लुक को टोटली चेंज कर सकते हैं और जो हॉलीलैंड का लोगो है उसको हाइड कर सकते हैं अगर आप नहीं दिखाना चाहते हैं, या फिर आप लोग अपने शर्ट के कलर के हिसाब से व्हाइट या ब्लैक ऐसे सिंपल में भी लगा सकते हैं। तो इस, तो कुछ इस तरह का स्टिकर्स आप लोगों को मिलता है यहाँ पे। तो ये काफ़ी एक अच्छा एडिशन है। इसके बाद एक गाइड मिलेगा आप लोगों को, कुछ रेगुलेटरी इंफॉर्मेशन वगैरह है यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे क्या-क्या चीज़ आप लोगों को बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है वो आप लोगों को देखने को मिल जाता है। सबसे पहले तो यहाँ पे ट्रांसमीटर दो मिलेंगे, ये कॉम्बो वेरिएंट है उसका मैं बता रहा हूँ। कैमरे वर्जन के लिए यहाँ पे एक रिसीवर मिलेगा, एक यूएसबी सी रिसीवर मिलेगा, एक लाइटनिंग रिसीवर मिलेगा। इसके बाद में यहाँ पे चार्जिंग केस मिलेगा आप लोगों को, दो विंड स्क्रीन मिलेगा, USB A to USB C cable मिलेगा चार्ज करने के लिए पूरा चार्जिंग केस को। साथ ही में three point five M T R S to T R S cable मिलेगा कैमरा के लिए। बैक क्लिप मिलेगा आप लोगों को, क्लिप मैग्नेट मिलेगा, नेकलेस मिलेगा, स्टिकर्स मिलेंगे, quick start guide, warranty card और, और एक बैग मिलेगा इन सबको कैरी करने के लिए। तो चलिए इसके अंदर में सारे जो चीज़ें थे ख़त्म हो गए। उसके बाद यहाँ पे हमारा एक्चुअल जो प्रोडक्ट है वो निकल जाता है।
तो यहाँ पे ये जो चार्जिंग केस है वो पहले देखने को मिलता है और देख सकते हैं चार्जिंग केस कुछ इस तरह का है। टोटली डीप ब्लैक नहीं कहना चाहूँगा, यहाँ पे slight navy blue kind of colour है, dark blue dark navy blue kind of colour है और काफ़ी मैट फिनिशिंग के साथ आता है और काफ़ी प्रीमियम यहाँ पे लुक्स है। मैं अभी यहाँ पे इसको टी डब्ल्यू एस के साथ कंपेयर करूँगा तो देख सकते हैं टी डब्ल्यू एस का साइज जनरली ऐसा होता है और यहाँ पे इसका चार्जिंग केस कुछ इस तरह का है, बहुत ज़्यादा कुछ बड़ा साइज नहीं है। साथ ही में यहाँ पे और एक ओ डब्ल्यू एस का मैंने अनबॉक्सिंग किया था तो उसके साइज़ के बराबर ऑलमोस्ट आप लोग देख सकते हैं। तो पॉकेट में इजीली आप लोग इसको कैरी कर सकते हैं। और इसके अंदर में ओपन करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे तीन चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगा। दो ट्रांसमीटर देखने को मिलेगा इस तरह के, बेसिकली यही ट्रांसमीटर्स है। जो माइक है इसके अंदर ही माइक लगा हुआ है और इसको आप लोग कॉलर के अंदर लगा सकते हैं। और इसके ठीक पीछे अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे मैग्नेट्स दिए गए हैं, मैग्नेट्स यहाँ पे स्टिक ऑलरेडी रहता है, तो इसको आप लोग अपने जब शर्ट में लगाएंगे तो इस तरह से आप लोग स्टिक कर सकते हैं। आइदर इस चीज़ को आप लोग बाहर रख सकते हैं या फिर माइक को बाहर रख रख सकते हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से। इसके अलावा यहाँ पे एक रिसीवर मिलता है और ये रिसीवर भी काफ़ी छोटा सा रिसीवर है, तो इसको भी आप कैमरे के अंदर इजीली फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे इसके अंदर डेडिकेटेड टाइप सी पोर्ट है चार्जिंग के लिए और यहाँ पे नीचे की तरफ पिन है जिसको आप लोग यहाँ पे लगाएंगे तो चार्ज हो जाएगा। यहाँ पे आउटपुट है जिसको आप लोग कैमरे के अंदर three point five M M jack से लगाएंगे और यहाँ पे नॉब डायल्स है जिसके अंदर में आप लोग कितना वॉल्यूम है वो देख सकते हैं माइक का। यहाँ पे तीन लेवल है वॉल्यूम का, तीन लेवल में आप लोग इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग मोनो और स्टीरियो में यहाँ पे स्विच कर सकते हैं और इससे आप लोग पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। फिलहाल चलिए इसको रखते हैं अंदर में। इसके अलावा यहाँ पे और दो कनेक्टर्स मिलते हैं और ये दो कनेक्टर्स काफ़ी छोटे हैं। यहाँ पे ये हमारा कैमरे का जो रिसीवर है वो है और ये टाइप सी पोर्ट के, ये लाइटनिंग पोर्ट के लिए रिसीवर है और ये टाइप सी पोर्ट के लिए रिसीवर है। ये डायरेक्टली कनेक्ट हो जाते हैं, इसके अंदर में कोई इनबिल्ट बैटरी नहीं रहता है, तो यहाँ पे इसको चार्ज करने का कोई ज़रूरत नहीं है। और, और एक चीज़ दिखाना चाहूँगा यहाँ पे, अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पे टाइप सी पोर्ट इस तरह से है और इस तरह से देख सकते हैं टाइप सी पोर्ट दूसरा है। तो जब आप लोग फ़ोन के अंदर लगाएंगे इसको तो टाइप सी पोर्ट आपका ब्लॉक हो जाएगा, तो इस टाइप सी पोर्ट को तब आप लोग यूज़ कर सकते हैं चार्जिंग के लिए। देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह से कनेक्ट हो जाता है और कवर के साथ भी आप लोग कनेक्ट कर पाएंगे।
इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा। तो अलग से आप लोगों को इसको पावर अप करने की ज़रूरत नहीं है। और लाइटनिंग के केस में अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे सामने में लाइटनिंग पोर्ट दिखेगा और इस साइड में टाइप सी का पोर्ट है। तो इस साइड में आई गेस टाइप सी का ना दे के यहाँ पे लाइटनिंग देना चाहिए था, क्योंकि जो लाइटनिंग वर्जन यूज़ करेंगे उनके लिए तो लाइटनिंग पोर्ट ही काम में लगेगा, टाइप सी पोर्ट का वो क्या करेंगे। तो ये थोड़ा सा हिट एंड मिस मुझे लगता है कि हो गया है, क्योंकि जो लोग यहाँ पे लाइटनिंग पोर्ट को यूज़ करेंगे उनको टाइप सी पोर्ट से अगेन चार्ज करना पड़ेगा, यानी कि उनको दो केबल यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा, एक तो लाइटनिंग केबल और एक टाइप सी केबल चार्ज करने के लिए। तो अभी इनको साइड में हटाते हैं और फर्दर अंदर में देखते हैं क्या कुछ चीज़ें हैं। इनको हटाने के बाद और एक ऐसे हिडन बॉक्स काइंड ऑफ है जिसके अंदर में एक बैग सा है। पैकेजिंग में कहना चाहूँगा ये काफ़ी अच्छा पैकेजिंग है। मैंने इससे पहले रोड का भी अनबॉक्सिंग किया था, लेकिन रोड का पैकेजिंग इतना अच्छा नहीं था। इतना प्राइस होने के बाद भी रोड का प्राइस इतना अच्छा नहीं था, जो कि काफ़ी सैड है। और इसके अंदर से निकलते हैं, पहले तो दो विंडस्क्रीन निकल जाते हैं, उसके बाद यहाँ पे केबल्स वगैरह जो है वो निकलते हैं। तो बैग पूरा खाली हो गया है। अभी एक एक करके जो एक्सेसरीज है वो हम लोग देख लेते हैं। तो ये है फर्स्ट एक्सेसरी, जो कि है कॉलर लॉकेट। यहाँ पे दो लॉकेट्स आप लोगों को मिलेंगे कुछ इस तरह से। इसको आप लोग गले में टांग सकते हैं और इसके मदद से आप लोग जो माइक है उनको यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सिक्योरली अटैच हो जाता है। आप लोग ऐसे जो मैग्नेट है इसको हटा के भी ऐसे अटैच कर सकते हैं। हालांकि मैग्नेट हटा के जब आप अटैच करेंगे तो थोड़ा सा अटैचमेंट कम लग रहा है मुझे, तो मैग्नेट लगा के ही आप लोग यहाँ पे अटैच कीजिए और इस तरह से आपका माइक जो है आप लोग टांग सकते हैं अपने गले के अंदर में। तो ये तो हो गया एक एक्सेसरी। अभी यहाँ पे देखते हैं कुछ यहाँ पे क्लिप्स भी है, मैग्नेटिक क्लिप है यहाँ पे। यहाँ पे सारा कुछ जो है मैग्नेटिक है, तो इन मैग्नेट के साथ भी आप लोग यहाँ पे इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और कनेक्ट करने के बाद इस क्लिप के सहारे आप अपने शर्ट के अंदर, टी शर्ट के अंदर लगा सकते हैं। और मैग्नेट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, देख सकते हैं, ऐसे हिलाने से भी नहीं गिरता है। लेकिन एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, यहाँ पे ये जो माइक है इसके अंदर ही अगर ये लोग इनबिल्ट, इसके अंदर ही ये लोग अगर इनबिल्ट जो है ये ऐसा क्लिप दे देते तो अच्छा रहता, क्योंकि यहाँ पे क्योंकि आप लोग ऐसे कनेक्ट करेंगे इस क्लिप को तो हो सकता है कि आपके जो मूवमेंट है, बॉडी मूवमेंट है, उसके अंदर हाथ वाथ लग के कहीं ये निकल भी सकता है। अगर निकल जाएगा तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगा, आप लोग ढूंढ भी नहीं पाएंगे इतने छोटे माइक को। ऑलरेडी मेरा जो रोड का सिस्टम है, रोड वायरलेस गो टू, उसका दो ट्रांसमीटर था, उसके अंदर में एक ऑलरेडी मैं खो चुका हूँ। बाहर में जब घूमने गया था, व्लॉगिंग वगैरह कर रहा था, तो वहाँ पे मैं ऑलरेडी खो चुका हूँ। तो ये तो और भी छोटा है, ये और भी इजीली खो सकता है। तो यहाँ पे एक सॉलिड क्लिप वगैरह या फिर ऐसा कुछ अटैचमेंट होता तो और अच्छा हो सकता था, लेकिन खैर इस तरह से आप लोगों को मिलेगा। और एक चीज़ यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे ये जो लॉकेट है ये शायद आप लोगों को पहले किसी ने नहीं दिखाया होगा। यहाँ पे जो चीज़ है ये भी एक मैग्नेट है, लेकिन ये भी ऐसे इस तरह से निकल जाता है। तो इसमें भी जब आप लगाएंगे तो ये भी मुझे कुछ उतना खास सिक्योर नहीं लगा, क्योंकि जब आप लोग ऐसे कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं जब प्रेशर पड़ता है तो ये अंदर से निकल के आ जाता है। तो ये भी कुछ उतना खास सिक्योर मुझे नहीं लगा। तो जो माउंटिंग ऑप्शंस है उससे मुझे थोड़ा सा दिक्कत है। बाकी जो एक्सेसरीज है वो तो अच्छे हैं, अच्छे एक्सेसरीज मिल रहे हैं। साथ ही में यहाँ पे एक USB C केबल मिलेगा, USB A to C cable है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का केबल है। इससे आप लोग पूरा जो चार्जिंग केस है इसको चार्ज कर सकते हैं। और साथ ही में एक जो लूप है ये भी दिया गया है ताकि आप केबल को अरेंज सही से कर पाए। फाइनली यहाँ पे एक T R S to T R S cable है जो आप लोग इस रिसीवर के साथ में एक एंड में कनेक्ट करेंगे यहाँ पे, और दूसरा एंड आपका कैमरे के अंदर कनेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे एक विंड स्क्रीन आप लोगों को दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को, दूसरा भी सेम होगा। और ये विंड स्क्रीन जो है कुछ इस तरह का है। यहाँ पे पूरा जो माइक है ये इसके अंदर में डालना पड़ेगा, और थोड़ा सा यहाँ पे मुझे लग रहा है कि टाइट जैसा है, यहाँ पे इलास्टिक मटेरियल है लेकिन फिर भी यहाँ पे टाइट है कभी। ये मेरा लग गया है। लेकिन एक चीज़ है, माइक तो काफ़ी छोटा है देख सकते हैं, लेकिन जब भी आप लोग इसको विंड स्क्रीन को लगाते हैं तो देख सकते हैं कितना बड़ा साइज का हो जा रहा है। तो जो एक्चुअल कॉन्सेप्ट था इसको इजीली हाइड करने का, तो अभी ये तो हाइड उतना अच्छे से नहीं होगा। और एक चीज़ है, यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो इस ऊपर के साइड में यहाँ पे आप लोगों को माइक्रोफोन देखने को मिलता है, लेकिन जब आप लोग इसको इसके अंदर में लगा देंगे तो आप पीछे से देख ही नहीं पाएंगे कौन सा साइड अप है कौन सा डाउन है। तो ये भी एक मुझे लगता है कि प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। फिर से आपको निकालना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, फिर आप लोग अंदर इसको रख सकते हैं। तो ये भी इसका एक प्रॉब्लम है।
हालांकि मैं जब से शुरू किया हुआ अनबॉक्सिंग प्रॉब्लम प्रॉब्लम ही बता रहा हूँ, लेकिन सिर्फ प्रॉब्लम्स मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है इसके बारे में काफ़ी पॉजिटिव रिव्यूज़ है और एक्चुअल में प्रोडक्ट भी अच्छा है। मैं इसका टेस्ट रिव्यूज़ भी आप लोगों को दूंगा, लेकिन जो चीज़ें जो प्रॉब्लम है जो इम्प्रूव हो सकते थे वो आप लोगों को पहले बता देना चाहिए था, क्योंकि जब आप लोग परचेस करेंगे हो सकता है कि आप लोग पॉजिटिव रिव्यूज़ देख के परचेस कर लिए, लेकिन ये जो प्रॉब्लम्स है अगर आप लोगों को पता नहीं होगा तो आप जब बाद में यूज़ करने जाएंगे तो आप लोग ये सारे प्रॉब्लम्स अपने से फेस करेंगे और आप लोग दूसरों को कोसेंगे। इससे अच्छा है कि प्रॉब्लम्स मैंने आप लोगों को बता दिया। अभी अच्छी चीज़ें तो है, क्वालिटी तो अच्छा है ही, ऑडियो क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है, मैंने सुना भी है और अभी इसका ऑडियो टेस्ट भी मैं आप लोगों को सुनाऊंगा। साथ ही में मेरे पास जो माइक है रोड वायरलेस गो 2, उसके साथ भी इसका एक कंपैरिजन दूंगा।
तो भाइयों अभी आप लोग ये जो ऑडियो सुन पा रहे हैं ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है डायरेक्टली कैमरे के अंदर में और ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है Hollyland Lark M2 के साथ में। यहाँ पे चेस्ट पे मेरे पास देख सकते हैं जो माइक का ट्रांसमीटर है वो मेरे पास है और जो रिसीवर है वो कैमरे के अंदर लगा हुआ है और जो डिस्टेंस है अराउंड थ्री फीट के डिस्टेंस यहाँ पे कैमरे के साथ में है, जो कि ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे जो रिकॉर्डिंग कैपेबिलिटी है अराउंड टू अराउंड 200 मीटर्स तक ये रिकॉर्ड कर सकता है वायरलेसली, जो कि काफ़ी एक लॉन्ग डिस्टेंस है। तो पास में से अगर आप लोग रिकॉर्ड करते हो तो कोई दिक्कत तो आएगा नहीं, लेकिन अगर दूर से भी रिकॉर्ड करते हो तो उस केस में भी आप लोगों को कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। तो जो ऑडियो सुन पा रहे हैं डायरेक्टली कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा है, कोई नॉइस कैंसिलेशन मैंने अप्लाई नहीं किया है। हालांकि हो सकता है कि लेवल्स को थोड़ा कम ज़्यादा किया है वॉल्यूम को स्टेबल करने के लिए। बाकी यहाँ पे कोई भी नॉइस कैंसिलेशन या एक्स्ट्रा कोई इफेक्ट मैंने अप्लाई नहीं किया है। तो जो रॉ ऑडियो क्वालिटी है कैसा मिल रहा है वो आप लोग जज कर सकते हैं। इसके बाद अभी यहाँ पे रोड का भी वायरलेस गो 2 है, इसको भी हम लोग कनेक्ट करेंगे और उसके साथ में जो ऑडियो है वो भी टेस्ट करेंगे और आप लोगों को एक अंदाज़ा हो जाएगा कि ऑलमोस्ट डबल या ट्रिपल प्राइस में जो ये रोड वायरलेस गो 2 मिलता है उसका ऑडियो क्वालिटी के साथ ये कैसे कंपेयर करता है, क्या आप लोगों को इसको छोड़ के रोड के साथ जाना चाहिए या नहीं। तो चलिए देखते हैं। तो भाइयों अभी आप लोग ये जो ऑडियो सुन रहे हो ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है Rode wireless Go 2 mic के साथ में, डायरेक्टली कैमरे से रिकॉर्ड हो रहा है और ट्रांसमीटर देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लगा दिया है। और जो ऑडियो क्वालिटी आप लोग सुन पा रहे हो डायरेक्टली एकदम रॉ ऑडियो है, सिर्फ लेवल्स को मैंने एडजस्ट किया है, बाकी कोई भी नॉइस कैंसिलेशन या फिर कोई फिल्टर अप्लाई नहीं किया है, ताकि एकदम जो रॉ क्वालिटी है उसको आप लोग सुन पाओ और साथ ही में कंपेयर कर पाओ Hollyland Lark M2 के साथ में कैसा ओवरऑल क्वालिटी मिल रहा है। रोड में हालांकि बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स भी आप लोगों को मिलता है जो आप लोगों को Hollyland Lark M2 में नहीं मिलेंगे, लेकिन मोस्टली यूजर्स के लिए ये सब एक्स्ट्रा जो फीचर्स है उतना यूजफुल नहीं होता है। और मैं भी अपना जो यूजिंग स्पैन है अराउंड टू इयर्स अभी हो गया है रोड वायरलेस गो 2 के साथ में, तो ये सब जो एक्स्ट्रा फीचर्स है मैं कभी कभार ही यूज़ किया हूँ, उतना ज़्यादा यूज़ नहीं किया हूँ। तो उस केस में अगर आप लोगों को ये एक्स्ट्रा फीचर्स चाहिए तभी आप लोग रोड वायरलेस गो 2 के साथ जा सकते हैं, वरना आप लोग ऐसे Hollyland Lark M2 वाले भी माइक ले सकते हो।
तो भाइयों अभी आप लोग ये जो ऑडियो सुन पा रहे हो ये Hollyland Lark M2 का है। मैंने इसको मोबाइल के साथ कनेक्ट कर दिया है। ये वाला ऑडियो मोबाइल में रिकॉर्ड हो रहा है, मैंने मोबाइल से कनेक्ट कर दिया है। और ये देख सकते हो माइक, माइक का जो ट्रांसमीटर है उसको मैंने अंदर रख दिया है शर्ट के, और जो मैग्नेट है उसको बाहर रखा है। माइक अंदर रखने से क्या होगा, थोड़ा सा विंड नॉइज़ है उसको थोड़ा सा कैंसिल आउट करने में ईजी रहेगा। लेकिन ये कितना सूटेबल है रिकॉर्डिंग करने के लिए वो भी इसका एक टेस्ट है। अगर आप लोग इस तरह से टेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो फिलहाल ऑडियो क्वालिटी कैसा लग रहा है आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। इसका एक कंपैरिजन भी दिखाऊंगा मैं आप लोगों को Rode वायरलेस गो 2 के साथ में। इसके बाद जो ऑडियो आप लोग सुनेंगे वो मोबाइल में ही रिकॉर्ड होगा और Rode वायरलेस गो 2 का होगा। तो भाई अभी का जो ऑडियो है, ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है Rode वायरलेस गो 2 के साथ में। देख सकते हैं यहाँ पे मेरा माइक है और विंड स्क्रीन मैंने लगा के रखा है ताकि जो विंड नॉइज़ है, हालांकि अभी विंड कम ही है, लो जो विंड नॉइज़ है उसको भी कैंसिल आउट कर देगा। तो एक फेयर कंपैरिजन बनेगा जो हॉलीलैंड के साथ था उसका एक फेयर कंपैरिजन। और यहाँ पे मैंने मोबाइल के साथ में type C to C cable के साथ में जो रोड का जो रिसीवर है उसको कनेक्ट कर दिया है, क्योंकि डायरेक्टली कोई रिसीवर नहीं होता है, क्योंकि हॉलीलैंड की तरह डायरेक्टली उसका कोई रिसीवर अलग से नहीं आता है। तो जो सेम रिसीवर है जो कैमरे में लगता है उसी को ही type C to C cable के साथ कनेक्ट कर दिया है, जो सपोर्ट करता भी है मोबाइल के अंदर में। तो उसके साथ में ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है, तो ऑडियो क्वालिटी कैसा है आप लोग जज कर सकते हैं। अभी इस कंपैरिजन को करते हुए एक चीज़ मैंने नोटिस किया है यहाँ पे, जो हॉलीलैंड का जो ऑडियो है वो काफ़ी लाउड आता है, जो लाउड रिकॉर्ड होता है मोबाइल के अंदर में, लेकिन जो रोड का ऑडियो है काफ़ी लो साउंड रिकॉर्ड होता है। हालांकि ऑडियो जो है अच्छा रिकॉर्ड होता है, माइक के थ्रू ही रिकॉर्ड होता है, लेकिन जो ऑडियो का लाउडनेस है बहुत ही कम आता है। मैं साइड बाय साइड एक और कंपैरिजन दिखाऊंगा। पहले तो दिखाया था दोनों का लेवल सेम करके ऑडियो का, लेकिन अभी दोनों का लेवल सेम ना करके जो रॉ रिकॉर्डिंग होता है उसमें किसका वॉल्यूम कितना ज़्यादा रिकॉर्ड होता है वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। ये चीज़ मुझे रोड का एक ड्रॉबैक लगा, ये मैंने पहले भी नोटिस किया था। जनरली मैं साउंड को इंक्रीज़ करके कर देता था, लेकिन यहाँ पे जो रॉ रिकॉर्डिंग होता है उसका साउंड काफ़ी लो रिकॉर्ड होता है मोबाइल के अंदर में। तो भाइयों अभी आप लोग ये जो ऑडियो सुन पा रहे हो ये Hollyland Lark M2 का है।
तो भाई अभी का जो ऑडियो है, ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है Rode वायरलेस गो 2 के साथ में, देख सकते हैं यहाँ पे मेरा।
तो ये चीज़ एक प्रॉब्लम है रोड के लिए, और डायरेक्टली कनेक्ट भी नहीं कर सकते, type C to type C cable आपको लगाना पड़ेगा, फिर जाके आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। तो अगर मोबाइल के लिए आप लोग लेना चाहते हैं और कभी-कभार कैमरे में भी यूज़ करना चाहते हैं तो उस केस में मैं सजेस्ट करूँगा कि हॉलीलैंड बेटर आप लोगों को प्रोवाइड करेगा, जो सपोर्ट है वो बेटर प्रोवाइड करेगा।
और ऑडियो क्वालिटी भी ओवरऑल थोड़ा सा बेटर मिलेगा। हालांकि जो ऑडियो क्वालिटी है रोड का अगर ओवरऑल देखेंगे तो कैमरे में अच्छा रिकॉर्ड होता है, लेकिन हॉलीलैंड का ओवरऑल बेटर आप लोगों को क्वालिटी मिलेगा एज पर प्राइस पॉइंट।
तो भाइयों ये था Hollyland Lark M2, एक वायरलेस माइक्रोफोन जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है। और अगर आप लोग इसको भी परचेज नहीं कर पा रहे, इसका प्राइस आप लोगों को ज़्यादा लग रहा है, तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा इसका जनरेशन वन परचेज कर सकते हैं, Hollyland Lark M1, जो अराउंड एट थाउजेंड रुपीज़ और ऑफर्स के अंदर सेवन थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा आप लोगों को। तो वहाँ पे भी आप लोगों को एक रिसीवर मिलेगा और दो ट्रांसमीटर मिलेगा। लेकिन ये जो कॉम, ये जो पैक है, मतलब स्मार्टफोन्स के लिए अलग-अलग कनेक्टर, ये चीज़ आप लोगों को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप लोग अमेजोन से परचेस करते हैं तो ये जो केबल आप लोग देख रहे हैं type C to three point five M M to three point five M M jack, इसके जगह में आप लोगों को और दो एक्स्ट्रा केबल्स मिलेगा, जहां पे एक साइड में three point five M M jack होगा और एक साइड में टाइप सी या फिर लाइटनिंग पोर्ट होगा, ऐसे तीन केबल मिलेगा। तो उससे भी आप लोग इस रिसीवर को, मतलब जो लार्क एम वन में जो रिसीवर है उसको डायरेक्टली अपने स्मार्टफोन्स के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। आप लोगों को अलग से कोई भी कन्वर्टर या कनेक्टर लगाने की जरूरत नहीं है। तो आप लोग अगर स्मार्टफोन के लिए परचेस करना चाहते हैं या फिर कैमरे के लिए परचेस करना चाहते हैं, बजट आपका कम है, तो इसको परचेस कर सकते हैं, या फिर इससे भी कम प्राइस में Hollyland Lark M one purchase कर सकते हैं। तो उम्मीद है भाइयों ये वीडियो आप लोग पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूले, साथ ही में शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।